कि जो भी फिल्म में धारावाहिक, जो भी फिल्म व धारावाहिक धर्म पर बनते हैं, वे सनातन धर्म पर ही कोई बनाते हैं और धर्म का अपमान व मजाक बनाते हैं। और भी तो धर्म है, और कोई धर्म नहीं, धर्म केवल एक है सनातन, और सब पंथ है, मजहब है, रिलीजन है, धर्म नहीं। धर्म केवल एक, और धर्म एक ही होता है, धर्म कभी दो नहीं, सत्य कभी दो नहीं। जैसे दो और दो चार है, ये सत्य है, ये धर्म है। दो और दो चार, ये सत्य है, तो सत्य है। ये दो तरह का नहीं हो सकता कि दो और दो तीन भी होते हैं, दो और दो दस भी होते हैं, नहीं, दो प्लस दो चार ही होंगे। ये धर्म है, ये सत्य है, सत्य ही धर्म है, इसको कोई बदल नहीं सकता। ये कागज है तो कागज है, कोई कहे तो मोबाइल है तो वो फिर झूठ कहलाएगा, सत्य नहीं। सत्य एक ही होता है। ये देख रहे हैं, ये माइक है, कोई कहेगा तो टीवी है, वो झूठ बोल रहा है, सत्य नहीं। सत्य तो एक ही होगा, क्या सब यही कहेंगे माइक है, माइक है, दो नहीं कह सकते। इसी प्रकार धर्म सत्य को कहते हैं, सच्चाई को कहते हैं, सत्य धर्म, सनातन धर्म, ये कभी दो नहीं हो सकता, एक ही है। बाकी सबके अलग-अलग पंथ हैं और पंथ गलत भी हो सकते हैं और ठीक भी हो सकते हैं, कुछ अच्छे कुछ बुरे भी हो सकते हैं। पंथों में हर प्रकार के ऑप्शन रहते हैं, लेकिन धर्म सत्य होगा, सबके लिए होगा। जैसे माता पिता की सेवा करना ये धर्म है, ये सबके लिए है। दीन दुखियों की सेवा करना धर्म है, सबके लिए है। तो धर्म सबके लिए हुआ करता है। तो आपने धर्म शब्द कहा कि और धर्मों का मजाक क्यों नहीं, वो धर्म नहीं, वो सब पंथ मजहब रिलीजन है। धर्म तो केवल एक है, सनातन सत्य सनातन धर्म। तो कहा कि उन पर फिल्में या धारावाहिक क्यों नहीं बनते, उनका मजाक क्यों नहीं करते? इसलिए नहीं करते, उनका मजाक करने वाले के लिए क्या होगा, वो जो विधर्मी लोग होते हैं, विधर्मी दूसरे पंथों के लोग, विधर्मी नहीं, दूसरे पंथों के लोग, उनका यदि कोई मजाक करेगा तो तुरंत उनका सिर धड़ से अलग हो जाएगा। माँ क्षमा नहीं है, वहाँ दया नहीं है। वहाँ तो कहा गया है हमको जो औरों को जितना मर्जी बुरा कर दो, हम कुछ नहीं कहेंगे, हमको करोगे तो हम सिर धड़ से अलग कर देंगे। ये है। तो और पंथों में तो ऐसा है कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो पंथ गलत है, मैंने कहा ना पंथ अच्छे भी हो सकते हैं, पंथ गलत भी हो सकते हैं और पंथ मिक्सचर भी हो सकता है, लेकिन धर्म तो बिल्कुल ठीक होगा। जैसे माता पिता की सेवा करना ये धर्म है, अब ये सबके लिए बराबर है।
तो पंथ तो होता है एक अलग मान्यता, तो दूसरे पंथों के लोगों में कट्टरता है, वो किसी को क्षमा नहीं कर सकते, उनके विरोध में हो। और हमारे यहाँ तो कहा कि हजार बार क्षमा करो, उसके बाद भी कोई सुधरे ना, फिर सरकार के पास जाओ, कानून उसको दंड देगा। हाँ, कोई हमारे ऊपर आक्रमण करे तब भी हम कानून के दायरे में रह करके अपनी सुरक्षा के लिए कुछ हथियार चला दे, अलग बात है। बाकी ऐसा किसने हमको गाली दे दी हम जाके सिर उतार दें, किसने हमारे राम जी के बारे में गाली दे दी हम जाके कहें कि इसका सिर काट, नहीं, ये सब धर्म में नहीं होता। सबके भीतर राम जी हैं, सब उसी राम के हैं। एक बाप अपने बच्चे की क्या गलती क्षमा नहीं करेगा? तो बाप जब बच्चे की गलती, अगर बच्चे ने बाप को गाली दे दी, क्या बाप उसका सर काट देगा बच्चे का? तो हमारे परमात्मा को यदि किसने गाली दे दी तो क्या हम उसका काट देंगे धड़? क्योंकि हमको पता है हम सबका बाप एक ही है, एक ही परमात्मा के समय। सबसे प्रेम करो, सबके भीतर भगवान, सब उसके हैं। ऐसा धर्म कहता है। पंथ ऐसा नहीं कहते, पंथों की छोड़ बात, मैं धर्म की बात कर रहा हूँ। धर्म ऐसा है। तो हमारा है सनातन धर्म। हमारे सनातन धर्म में का सबके भीतर भगवान है, क्षमा करो, दया करो, प्रेम करो। यहाँ तो सीता का हरण कर लिया, पत्नी का हरण कर लिया, तब रावण के पास भी संत और शांति दूत बना के भेजा अंगद को कि हमारी सीता वापस कर दो, हम तुमको कुछ नहीं कहेंगे। ये धर्म है, क्षमा करो। गलती सबसे होगी, मायावश सब गलती कर सकता है, लेकिन गलती कर उसको मार दो, ये धर्म में नहीं होता। धर्म में क्षमा होती है, दया होती है। धर्म सुधरने का मौका देता है। यदि कोई गलती करता है उसको क्षमा कर दो और वार्निंग दे दो, गलती दोबारा नहीं करना। ये सब धर्म की बातें हैं। लेकिन किसने हमको गाली दे दी और हम कहेंगे सर धड़ से अलग, तो ये धर्म नहीं, ये मत है, लोगों के मत हैं। मत में लोगों ने मति में मान लिया कि मार दो उसको, और ये अभिमानवश ऐसा करते हैं। ये कोई धर्मवश ऐसा नहीं करते, अभिमानवश ऐसा करते हैं। तो आपने पूछा कि हमारे धर्म पर ऐसी ऐसी बना देते हैं पिक्चरें भी और वो भी मजाक करते हैं, और धर्मों के ऊपर क्यों नहीं? इसका उत्तर है हिम्मत चाहिए। हिम्मत वाले और डरपोक हैं, उनको पता कि इसका परिणाम क्या निकलेगा, मार देंगे हमको यदि हम दूसरे पंथों के बारे में कुछ बोलेंगे। और उनको पता है हिंदू बहुत अच्छे होते हैं, ये कुछ नहीं कहते, ये दयालु होते हैं, ये कृपालु होते हैं। तो उन नालायकों को भी पता है कि कितने धर्मात्मा हैं, कितने अच्छे होते हैं हिंदू, कितने सॉफ्ट होते हैं हिंदू। हिंदू बेचारे कुछ नहीं कहते। इसका मतलब यदि वो हमारे धर्म पे कुछ बना रहे हैं, ऊटपटांग मजाक कर रहे हैं, इसका मतलब वो हमारी महिमा का गान कर रहे हैं कि हिन्दू धर्म के लोग कितने अच्छे, देखो हम कितना बकवास दिखा रहे हैं पिक्चरों में उनके धर्म के प्रति, तब भी देखो कुछ नहीं बेचारे कहते, बोल चाल कर मन मार कर चुप हो जाते हैं, कुछ नहीं कहते। ये तो हमको सर्टिफिकेट दे रहे हैं कि हिन्दू धर्म कितना अच्छा है, ये लोग कितने अच्छे होते हैं हिंदू।
क्योंकि हमारे यहाँ यही सिखाया जाता है, दया करो, कृपा करो, सब भगवान के हैं, सब जीव हैं। लेकिन हाँ, जब घड़ा भरता है फिर फूटता है। महाभारत में तो हुआ, कितने सालों तक सहते गए पांचों पांडव, और 80 साल तक पांचों पांडव ने सहा, फिर घड़ा फूटा। तो शकुनी की आयु उस समय पहचान पचासी साल की थी, है ना। तो उस समय फिर घड़ा फूटा। इसी प्रकार कंस ने कितने अत्याचार किए हैं वसुदेव देवकी के ऊपर, और फिर भगवान को मारने के लिए जब ब्रज में आए तो बत्तीस बार आक्रमण किया, कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं कहा, क्षमा क्षमा क्षमा। फिर जब घड़ा भर गया, फिर भगवान ने एक मुक्के में काम तमाम कर दिया कंस का। जो एक मुक्के में काम तमाम कर दे, ऐसी शक्ति रखने वाले भगवान भी बत्तीस बार भगवान पर जानलेवा आक्रमण किया, तब भी कुछ नहीं कहा। यह है धर्म, भगवान पालन करके दिखा गए और नर लीला करके दिखा गए, क्षमा क्षमा क्षमा। और जब हद हो जाए फिर छोड़ो मत। यही हुआ लंका कांड में, यही हुआ महाभारत में, यही हुआ देवासुर संग्राम में। लेकिन ये नहीं कि किसने गाली दे दी माँ को, बहन को, और हम सर धड़ से अलग कर दिया, किसने हमारे देवताओं को गाली दे दी, हमने जान से मार दिया। नहीं, ये धर्म नहीं है। फिर क्षमा किस, क्षमा किसके लिए? ये दया किस काम की है? ये क्षमा किस काम की? लेकिन फिर भी मैं आपको कहना चाहूँगा कि ये लोग जो हैं, जो सनातन धर्म के बारे में कुछ भी ऊट पटांग, ये सब असत परसते हैं, गलत परसते हैं, बढ़ा चढ़ा के तोड़ मोड़ के गलत ढंग से परसते हैं। उसका कारण है हम कुछ कहते नहीं, उनको पता है बड़े दयालु कृपालु अच्छे स्वभाव के हिंदू होते हैं और उससे उनका बिजनेस चमकता है, ये भी है। और दूसरा उनके मन में ईर्ष्या भी है। भाई सौत कितनी भी सुंदर क्यों ना, जितनी ज़्यादा सुंदर सौत होगी, जितनी ज़्यादा सौत में सद्गुण होंगे, तो दूसरी सौत उतना ही उससे ईर्ष्या करेगी, उतना ही उसकी बुराई करेगी। तो हम उनको पता, हम कितने उनसे श्रेष्ठ हैं, कितने अच्छे हैं, उनको पता है। तो उनमें सौती अड्डा है, इसलिए करते हैं। ये दूसरा कारण है, ईर्ष्या है दूसरा कारण है। पहले वाला कारण मैंने बताया था, बिजनेस है उनका, कि थोड़ा भी विरोध होगा तो हमारी पिक्चर की ऐड हो जाएगी, सब लोग देखेंगे, नहीं तो नेट पे तो देखेंगे, हमारा पैसा बनेगा, व्यूज बढ़ेंगे। ये तो लोभ है। और दूसरे के बारे में नहीं दिखाते, उनको डर है कि जाएंगे पैसा कमाने, जान से हाथ धो बैठेंगे, ये भी है। और दूसरी बात है कि ईर्ष्या भी करते हैं कुछ लोग, वो ईर्ष्या के कारण से। और ईर्ष्या क्यों करते हैं कि सौत अपने से सुंदर होगी तो उतनी बुरी लगेगी, अपने से सौत जितनी सुंदर होगी उतनी बुरी, और अपने से सौत जितनी सद्गुण संपन्न होगी उतनी बुरी लगेगी। तो हम बुरे क्यों लग रहे हैं उनको? सौती अड्डा कंपिटिटर है हम उनके, वो हम तो किसी के लिए कंपिटिटर नहीं, क्योंकि धर्म तो एक या दूसरा है नहीं, लेकिन वो मानते हैं।
तो इसलिए वो विरोध कर देते हैं। हाँ, दूसरे मतों के बारे में जरा विरोध करके देखो, कभी दोबारा पिक्चर बनाने लायक ही नहीं रहेंगे, ऐसी गलत। और मैं तो कहता हूँ किसी के बारे में कुछ नहीं करना चाहिए, बुरा दिखाना चाहिए, गलत बात, अपराध है।